नमस्कार दोस्तों, legal gurukul में मैं advocate piyush mittal आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, जहां मिलती है आपको सही legal नॉलेज और सही legal advice. दोस्तों, आज की video में हम बात karenge hazaari maafi के बारे में, यानी कि exemption application के बारे में। दोस्तों, अगर किसी भी व्यक्ति पर क्रिमिनल केस चल रहा है, जैसे कि यदि पति पर चार सौ अट्ठानवे का केस चल रहा है या किसी भी व्यक्ति पर चोरी का केस चल रहा है, मारपीट का केस चल रहा है, तो ऐसे में उस व्यक्ति को जो भी अक्यूज्ड है उसे हर डेट पर, हर तारीख पर court में पेश होना जरूरी होता है। लेकिन कभी-कभी सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि वो व्यक्ति जो अक्यूज्ड है वो हर डेट पर या किसी एक डेट पर court में पेश नहीं हो सकता। जैसे कि यदि वो बीमार पड़ जाता है या घर में कोई और बीमार पड़ जाता है या किसी की डेथ हो जाती है या घर में कोई फंक्शन आ जाता है, शादी समारोह आ जाता है या और भी कोई वैलिड रीजंस हो सकते हैं जिस वजह से व्यक्ति court में पेश नहीं हो सकता, court नहीं जा सकता। ऐसी सिचुएशन में वो क्या करेगा? क्योंकि यदि वो तारीख पर court में पेश नहीं होगा तो court उसकी जमानत यानी कि उसकी बेल कैंसिल कर देगी। ऐसी सिचुएशन में जब व्यक्ति यानी कि अक्यूज्ड पर्सन क्रिमिनल केस में court नहीं जा सकता है, अपनी हाजिरी नहीं लगा सकता है, उसकी कोई majboori है, लेकिन वो चाहता है कि उसकी बेल भी कैंसिल ना हो, तो ऐसे में वो अपने एडवोकेट के through hazaari maafi यानी कि exemption application court में लगवा सकता है। दोस्तों, अब जानते हैं कि hazaari maafi यानी कि exemption application क्या होती है और CrPC के किस सेक्शन में इसे फाइल किया जाता है। दोस्तों, hazaari maafi यानी कि exemption application एक प्रकार का प्रार्थना पत्र होता है जिसके माध्यम से अभियुक्त यानी कि अक्यूज्ड court में खुद पेश ना हो करके अधिवक्ता के जरिए उपस्थित होता है और अधिवक्ता यानी कि एडवोकेट के द्वारा एप्लीकेशन लगाई जाती है कि अक्यूज्ड इस इस कारण की वजह से इस तारीख पर court में पेश नहीं हो रहा है। दोस्तों, ये एप्लीकेशन CrPC की धारा 205 और 317 के माध्यम से लगाई जाती है। Section 205 CrPC के अंदर जो exemption application दी जाती है वो मजिस्ट्रेट court में फाइल की जाती है और ये एप्लीकेशन ट्रायल शुरू होने से पहले ही दी जाती है। जबकि Section 317 CrPC के अंदर मजिस्ट्रेट court और सेशन court दोनों में ही ये एप्लीकेशन लगाई जा सकती है और इसे ट्रायल के दौरान लगाया जाता है। दोस्तों, इन दोनों सेक्शन में एक और डिफरेंस ये भी है कि Section 205 CrPC के अंदर जो exemption application लगाई जाती है वो परमानेंट hazaari maafi के लिए भी लगाई जा सकती है और वहीं पर 317 के माध्यम से जो एप्लीकेशन लगाई जाती है वो टेम्परेरी hazaari maafi के लिए होती है।
exemption application के साथ में और भी डॉक्यूमेंट्स लगाने होते हैं जिसके आधार पर हाजिरी माफ़ी यानी कि personal appearance की exemption मांगी जा रही है। जैसे कि यदि कोई ओल्ड एज पर्सन है जिसका कि इलाज भी चल रहा है तो ऐसे में उसका आईडी प्रूफ और उसके मेडिकल रिकॉर्ड साथ में अटैच किए जा सकते हैं। या यदि आपके घर में कोई फंक्शन है, कोई मैरिज है, तो उसके प्रूफ भी आपको अपनी exemption application के साथ अटैच करने होंगे। दोस्तों, अगर प्रैक्टिकली बात करें तो नॉर्मली कोर्ट exemption application को अलाउ कर देती है, हाजिरी माफ कर देती है यदि उसमें दिए गए रीजंस वैलिड हैं और जेन्युइन हैं और साथ में आपने प्रूफ भी लगाया है। लेकिन यदि आप इस फैसिलिटी का मिसयूज करते हैं तो ऐसे में ज़रूरी नहीं है कि कोर्ट आपकी हर बारी exemption application को अलाउ करेगी। ऐसे में आपकी exemption application को कैंसिल भी किया जा सकता है और कैंसिल करते टाइम पर आपकी बेल को भी कैंसिल किया जा सकता है। तो हाजिरी माफ़ी यानी कि exemption application एक फैसिलिटी है जो कि कानून के द्वारा आपको दी गई है, जिसका कि आपने सही तरीके से इस्तेमाल करना है और इसको कभी भी मिसयूज नहीं करना है। यदि आपकी कोई legal समस्या है, legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको video पसंद आया होगा। यदि video पसंद आया तो video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।